Good morning, welcome to MPS Motivators. MPS Motivators के इस प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। आज हम फिर हाजिर हैं मैथ्स के वैसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ जो आपके मैट्रिकुलेशन बोर्ड एग्जामिनेशन के लिए तो इम्पोर्टेंट है ही, साथ ही इम्पोर्टेंट है कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के लिए। स्टार्ट करते हैं आज के कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस जो कि Area related to Circle से है। वृत्त से संबंधित क्षेत्रफल अध्याय से कुछ क्वेश्चन लिया है। देखते हैं क्वेश्चन नंबर वन। यहाँ पे दिया गया है कि एक वृत्त में उसके परिधि और रेडियस का अंतर सैंतीस सेंटीमीटर है, तो उस वृत्त का क्षेत्रफल क्या है। यहाँ पर जैसा कि हम जानते हैं circumference of circle two pi r होता है, तो two pi r minus r is equal to thirty seven centimetre. यहां से हम आर कॉमन लेंगे, टू पाई माइनस वन आएगा is equal to thirty seven centimetre, यानी कि आर इज इक्वल टू हो जाएगा thirty seven by two into twenty two by seven minus one. इधर गुना में है, उधर जाएगा भाग में हो जाएगा, तो आर का वैल्यू निकल जाएगा। इसको सॉल्व करेंगे तो आएगा forty four by seven minus one, ऊपर में थर्टी सेवन है, फिर डिनोमिनेटर में सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा थर्टी सेवन बाई सेवन, सेवन ऊपर चल जाएगा, थर्टी सेवन से थर्टी सेवन कट गया, तो आर का वैल्यू आ गया सेवन। रेडियस यहाँ सेवन है तो एरिया क्या होता है पाई आर स्क्वायर, जो कि हो जाएगा twenty two by seven into seven का स्क्वायर, जो कि आ जाएगा one hundred fifty four centimetre square, जो कि हमारे ऑप्शन सी में दिया गया है। Option C is the correct answer. दोस्तों, जो भी फार्मूला इस चैप्टर से रिलेटेड हमने पहले आपको बताया है, डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, उसको देखिएगा। उम्मीद करते हैं आपको वे सभी सूत्र याद होंगे। यदि नहीं याद है तो उसे याद कर लीजिए, समय समय पर रिवीजन करते रहिएगा, तब जाकर जो भी क्वेश्चन है स्पेशली ऑब्जेक्टिव्स के ओरली आप बना पाइएगा। चलिए अब देखते हैं दूसरा क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है कि डायमीटर को अगर चालीस परसेंट बढ़ा दिया जाए तो इसके क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत बढ़ोतरी होगी। यानी कि डायमीटर को चालीस परसेंट इंक्रीज कर देते हैं तो इसके क्षेत्रफल में, एरिया में जो बढ़ोतरी होगी उसका प्रतिशत क्या होगा, यानी इंक्रीज परसेंट निकालना है। तो डायमीटर मान लेते हैं कि 100 यूनिट है, तो 40% बढ़ाने के बाद हो जाएगा 140, और चूंकि डायमीटर 140 है तो रेडियस हो जाएगा 70, और जब 70 रेडियस रहे तो क्षेत्रफल क्या हो जाएगा पाई आर स्क्वायर, यानी कि पाई इंटू 70 का स्क्वायर, यानी उनचास सौ पाई, 4900 पाई। और पहले जो डायमीटर था 100, उसके अनुसार रेडियस क्या हो जाएगा 50, और उसके अकॉर्डिंग हमारा क्षेत्रफल हो जाएगा पाई आर स्क्वायर यानी पाई इंटू 50 का स्क्वायर यानी 2500 पाई, 2500 पाई। तो इंक्रीज कितना होगा, तो 4900 पाई यानी 4900 pi minus 2500 pi is equal to 2400 pi, यानी 2400 पाई की बढ़ोतरी हुई। तो इंक्रीज परसेंट कितना हो जाएगा, तो 2400 पाई बाई 2500 पाई इंटू 100, जो कि आ जाएगा 96%, जो ऑप्शन बी में दिया गया है। 96% इज द करेक्ट आंसर। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 3। क्वेश्चन है एरिया ऑफ सर्किल और एरिया ऑफ स्क्वायर जब बराबर हो तो उसके पेरीमीटर का रेशियो क्या होगा। एरिया ऑफ सर्किल यानी पाई आर स्क्वायर और एरिया ऑफ स्क्वायर यानी साइड स्क्वायर। तो पेरीमीटर ऑफ सर्किल यानी कि उसका सरकमफ्रेंस हो जाएगा टू पाई आर और पेरीमीटर ऑफ स्क्वायर हो जाएगा फोर ए। तो इससे जो कंडीशन आएगा वही ऑप्शन में हमारा आंसर होगा। पहले देख लेते हैं जो दिया गया है, एरिया ऑफ सर्किल और एरिया ऑफ स्क्वायर बराबर है, उसके अनुसार pi r square is equal to A square, तो r square by A square हो जाएगा वन बाई पाई। इससे हम निकाल सकते हैं आर बाई ए हो जाएगा वन बाई रूट पाई। अब सरकमफ्रेंस और पेरीमीटर का देख लेते हैं। Two pi r by four a is equal to हो जाएगा pi by two into R by A. R by A अलग लिखे हैं चूंकि ऊपर में हम आर बाई ए का मान निकाल चुके थे one by root pi. Pi by two into one by root pi, और रूट पाई डिनोमिनेटर में है, ऊपर में है पाई, इसे हम प्राप्त कर लेंगे रूट पाई बाई टू, अर्थात root pi is to two जो ऑप्शन डी में दिया गया है बिल्कुल सही है।
क्वेश्चन टफ नहीं है, इजी क्वेश्चन है, बट कभी-कभी एग्जामिनेशन में क्वेश्चन को घुमा दिया जाता है जिससे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। पेशेंस बना के रखना है और जो सूत्र हम जानते हैं, जो नियम जानते हैं, उसको फॉलो करना है और सभी क्वेश्चन को आसानी से बना लेना है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। क्वेश्चन नंबर फोर है, कह रहा है कि सरकमफ्रेंस ऑफ Circle और पेरीमीटर ऑफ स्क्वायर बराबर है। ऊपर में क्वेश्चन था कि एरिया ऑफ Circle और एरिया ऑफ स्क्वायर बराबर है, तो कंडीशन निकालना था। यहाँ पे है कि सरकमफ्रेंस ऑफ Circle और पेरीमीटर ऑफ Circle दोनों बराबर है, तो इसमें से कौन सा कंडीशन सही है? देखिए हमें प्राप्त है two pi r equal to four A, दोनों का पेरीमीटर बराबर है, यानी कि सरकमफ्रेंस और पेरीमीटर ऑफ स्क्वायर बराबर है, सरकमफ्रेंस ऑफ Circle और पेरीमीटर ऑफ स्क्वायर बराबर है। इससे हम कंडीशन निकाल सकते हैं r by A equal to two pi. चूंकि हमें एरिया में इसका पता करना है इसलिए दोनों तरफ स्क्वायर कर देते हैं। R square by A square equal to four by pi square आ जाएगा। यहीं से हम पता करेंगे pi r square by A square equal to हो जाएगा फोर पाई। इस कंडीशन को क्रॉस मल्टीप्लिकेशन किए हैं तो उसे आ गया। अब देखिए पाई आर स्क्वायर Circle का एरिया हो गया, ए स्क्वायर स्क्वायर का एरिया हो गया, वर्ग का एरिया हो गया। तो इन दोनों का अनुपात में हम देख रहे हैं क्या संबंध आ रहा है, फोर बाई पाई, और पाई का वैल्यू होता है थ्री पॉइंट वन फोर जो चार से छोटा हुआ, अर्थात हमें यह ज्ञात हो गया कि पाई आर स्क्वायर जो है ए स्क्वायर से बड़ा हो गया। अर्थात हमारा ऑप्शन बी जो है area of the circle is greater than area of the square बिल्कुल सही हो जाएगा। Option B is the correct answer. ध्यान देकर पेशेंस के साथ सभी क्वेश्चन को बनाना है, एक भी क्वेश्चन को गलत नहीं करना है, पूरा हंड्रेड परसेंट मार्क्स गेन करना है। आइए अब देखते हैं question number five. The circumference of two circle are in the ratio three to four, तो उसके एरिया का अनुपात क्या होगा? सरकमफ्रेंस का जो रेशियो होता है वही उसके त्रिज्या का अर्थात रेडियस का और डायमीटर का अर्थात व्यास का अनुपात होता है, रेशियो होता है। और जब रेशियो पता है हमें रेडियस का तो उसके एरिया का भी रेशियो हम पता कर लेंगे, दोनों का स्क्वायर कर देंगे। तो three is to four radius का रेशियो हुआ तो एरिया का क्या हो जाएगा, दोनों का स्क्वायर करेंगे यानी नाइन इज टू सिक्सटीन, जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है। ऑप्शन सी बिल्कुल सही है, नाइन इज टू सिक्सटीन, नौ अनुपात सोलह। अब देखते हैं छठा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, the area of a sector जिसका एंगल थीटा और रेडियस आर दिया गया है। तो ये तो सूत्र है, जो भी सूत्र Area related to Circle में बताया गया है उस सभी को आप बार बार रिवीजन करें, तब जाकर ऐसे क्वेश्चन देखते ही आप सॉल्व कर लीजिएगा। जब एंगल थीटा पता हो और रेडियस आर हो तो एरिया ऑफ सेक्टर हो जाता है pi r square theta by 360 degree. जो ऑप्शन डी में दिया गया है पाई आर स्क्वायर थीटा बटा 360 डिग्री बिल्कुल सही हो जाएगा। अब देखते हैं question number seven. The length of an arc of a sector of angle theta of a circle with radius r is, अब देखिए यहां भी डायरेक्ट सूत्र पे बनाया गया है यह क्वेश्चन। एंगल है थीटा और रेडियस है आर, तो हम जानते हैं कि लेंथ ऑफ आर्क होता है, चाप की लंबाई होती है pi r theta by 180 degree, लेकिन ऑप्शन में वो नहीं है, तो ऑप्शन में यहाँ पे दिया हुआ है two pi r theta by 360 degree. चूंकि two pi r total circumference हुआ और आर्क जो होता है part of circle is called arc, तो थीटा बाई 360 डिग्री उसमें गुना करते हैं तभी जाके आता है formula pi r theta by 180 degree, या फिर यूं कहे two pi r theta by 360 degree. तो option B two pi r theta by 360 degree बिल्कुल सही है। अब देखते हैं question number 8। The length of the minute hand of a clock is 21 centimetre. Minute hand की लंबाई है 21 सेंटीमीटर, तो पूछ रहा है 10 मिनट में जो एरिया उसके द्वारा स्वेप्ट किया जाएगा उसका क्षेत्रफल क्या होगा। तो जैसा कि हम जानते हैं 60 मिनट में मिनट हैंड एक चक्कर पूरा लगाता है, यानी कि 60 मिनट में 360 डिग्री करता है, तो 10 मिनट में कितना हो जाएगा, तो 10 मिनट में हो जाएगा 60 डिग्री, तो यहाँ पे थीटा आ जाएगा 60 डिग्री, तो pi r square theta by 360 degree, जिसको हम लिख सकते हैं 22 by seven into 21 into 21 into 60 by 360 degree. इसको सॉल्व करेंगे, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, सिक्सटी से छः बार में थ्री सिक्सटी कट जाएगा, टू से थ्री बार में सिक्स कटेगा, टू से इलेवन बार में कटेगा, थ्री से सेवन बार में ट्वेंटी वन कट जाएगा।
तो हमें प्राप्त हो जाएगा 231 सेंटीमीटर स्क्वायर। अर्थात जो इस मिनट हैंड के द्वारा एरिया स्वेप्ट किया गया है उसका क्षेत्रफल हो जाएगा 231 सेंटीमीटर स्क्वायर, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है। Option A is the correct answer. अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 9। क्वेश्चन नंबर 9 है, दो वृत्त के क्षेत्रफलों का योग एक तीसरे वृत्त के क्षेत्रफल के बराबर है। पहले दोनों वृत्त की त्रिज्या R1 और R2 है, तो निम्न में से कौन सा संबंध सही होगा? तो pi R one square plus pi R two square is equal to pi R square. तो पाई अगर कॉमन ले ले तो पाई हट जाएगा, तो बच जाएगा R one square plus R two square equal to R का स्क्वायर। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है, बहुत ही आसान प्रश्न है ये, बस समझने की बात थी। ठीक इसी तरह एक और क्वेश्चन देखते हैं, question number 10। Question number 10 है, दो वृत्त के परिधियों को आपस में जोड़ते हैं तो तीसरे वृत्त के परिधि के बराबर आता है। पहले दो वृत्तों की त्रिज्याएं R1 और R2 है और तीसरे वृत्त की त्रिज्या R है, तो कौन सा संबंध सही होगा? यानी कि दो सर्किल के सरकमफ्रेंस को जोड़ते हैं तो तीसरे सर्किल के सरकमफ्रेंस के बराबर आता है। पहले दो सर्किल के रेडियस R1 और R2 है और तीसरा जो सर्किल प्राप्त होता है उसका रेडियस R है, तो संबंध कौन सा सही होगा? तो two pi R one plus two pi R two is equal to two pi R. Two pi अगर हम कॉमन ले लेते हैं तो क्या बच जाता है, R one plus R two is equal to R, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है। R one plus R two is equal to R बिल्कुल सही है। आज जो भी क्वेश्चन हमने बताया हमारे एग्जामिनेशन के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उम्मीद करते हैं आज के सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आ गए होंगे। फिर भी यदि किसी भी क्वेश्चन में कोई दिक्कत है, डाउट है, तो आप इस व्हाट्सएप पे उस क्वेश्चन को सेंड करें, कमेंट करें। मेरा 100% प्रयास रहेगा आपके सभी डाउट्स को क्लियर करने का। यदि आज का यह सेशन आपके लिए लाभप्रद हो तो आप इस वीडियो को लाइक करें, पॉजिटिव कमेंट करें तथा इस वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर करें। तथा जो मित्र अभी तक हमारे चैनल से नहीं जुड़ पाए हैं वे हमारे इस चैनल MPS Motivators को सब्सक्राइब करें ताकि हमें मोटिवेशन मिले और हम ऐसे वीडियोस आपके लिए प्रस्तुत करते रहें। फिर मिलते हैं अगले सेशन में ऐसे ही कुछ और क्वेश्चंस के साथ। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।